नमस्कार दोस्तों तो खाना बरने की हुए यह तैयारी सबसे पहले बनेंगे पूड़े और उसके बाद बनाएंगे पचोड़ी तो पहले पूड़े का आठा अच्छा से मतले देखू जिससे की पूड़े एच्छे से आए पूड़े ही पूज़े जाते हैं तो इसलिए पहले पूड़े बनेंगे कथा बथा सुनके और उसके बाद हमने पी चाय और चाय पीके अब लग गए हैं फटा-फट से रसोई में कचोरी बनाने के लिए आलो कद्दू कस कराई कद्दू कस करके कचोरी होत अच्छी बनती है फटती नहीं है वैसे गाठा जाती है तो कचोरी फट जाती है तो देखिए सबसे पहले हम लमक डालेंगे हुआ कि थोड़ा सगर अम्मा साला डालेंगे और हींग डालेंगे हींग से कचोरी भोत अच्छी लगती है और हाद में वेचा रहता है इसलिए हींग जरूर टालना चाहिए हलकी से मिर्च डालेंगे क्योंकि मिर्च बच्चे हमारे कम खाते हैं धनिया और यहारा धनिया धो के साख कर लिया तो थोड़ा हारा धनिया भी डालें तो दिकी धनिया कट लिया है और दो मैने हरी में चली है बार एक बार एक से काटूं क्योंकि ज़्यादा है तीखा खाते नहीं है जब तक मेरी कढ़ाई गरम हो रही है तो मैंने कचोरी के लिए पिठी तैयार कर लिए एक हमें दर दर खोड़े पूजने आ है तो इसलिए मैंने चोटे-चोटे बनाएं क्योंकि भाने होते है और इसके बाद बड़े-बड़े बनाऊं खर शखब मैं खर्म लुझ सेंग। अबस्ट जैओता भी सब्ट спрос हरे लामा गूविन, हरे लामा, गूविन हरे लामा, रहा मुविन हरे हरे, हरे, लामा volunteer झाल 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 यह बढ़िए जी तो कि अगए था रिख लिख भाइक अगए टुड़ आगा जी आगए लिख नहीं जी अगें मठरी है है शिवाई की फैवरेट शिवाई की फैवरेट है क्या मठरी अच्छा रुख जाओ मैं उपन करते हूं वा इस नहीं है यह तो सिवाई का दिया है यह तो तो जिन आशिवाइगे लिफ आश्टरोक है नमामा में इसी लिए